भविश्य की आवश्रक्ताओं को देखते भी होने चाहिए और इसलिए Judiciary and the Changing World इस विशे पर महन मंथन मैं समझता हूँ बहुत ही महत्वपूर है साथियों भारत के लिए बहुत सुख़द अवसर भी है कि महत्वपूर कांफरेंस आज उस कालखन में हो रही हैं जब हमारा देश राश्प्रिता महत्पा गांधी की 150 वी जन्म जैनती मना रहा है पुझ्य बापू का जीवन सत्य और सेवा को समर्पित था जो किसी भी न्याय तंत्र की निव माने जाते हैं और हमारे बापू खुद भी तो वकिल थे बैरिश्टर थे और अपने जीवन का पहला मुकदमा उन्होंने लड़ा उसके बारे में गांधी जी ने बहुत विस्तार से अपने आत्म के धा में लिखा है गांधी जी तब बंबई जो आज का मुंबई है वहां थे संगर्ष के दिन थे किसी तरह पहला मुकदमा मिला था लेकिन उन्हें कहा गया कि उस के एवेज में उन्हें किसी को कमिशन देना होगा गांधी जी ने साब कह दिया था कि केस मिले या न मिले कमिशन नहीं दूगा सत्य के प्रती अपने विचारों के प्रती गांधी जी के मन में इतनी स्पर्ष्टता थी है और यह स्पर्ष्टता आई कहां से उनकी परवरिश उनके संस्कार और भारतिय दर्षन की नियंतर अध्यन से यह निकला है फ्रेंट्स भारतिय समाज में रूल अफ लौव सामाजिक संस्कारों का आधार है हमारे यहां कहा गया है छत्रयस्य छत्रयस्य छत्रम यत धर्म यानि लौ इस दगिंग ऑप किंग्स लौ इस सुप्रीम हजारों वर्सों से चले आ रहे ऐसे ही विचार एक बड़ी वजह है कि हर भारतिय की न्याय पालिका पर अगहात आस्था है सात्यों हाल में कुछ ऐसे बड़े फैसले हुए हैं जिनको लेकर पूरी दुनिया में चर्चा थी फैसले से पहले अनेक तरह की आशंका इव्यक्त की जा रही थी लेकिन हुआ क्या एक सो तीस करोड भारत वास्चियों ने न्याय पालिका द्वारा दिये गए इन फैसलों को पूरी सहमती के साथ स्विकार किया हजारों वर्षों से भारत न्याय के प्रति आस्ता के इनी मुल्यों को लेकर आगे बढ़ रहा है यही हमारे समिधान की भी प्रेना बना है पिछले वर्षी हमारे समिधान को सत्तर वर्ष पूरे हुए है समिधान निर्माता डॉक्र बाबा साब आमेड करने कहा था Constitution is not a mere lawyer's document it is a vehicle of life and its spirit is always a spirit of age इसी भावना को हमारे देश की अदालतों हमारे सुप्रीम कोर्ट ने अपने अपने समय में आगे भड़ाया है इसी spirit को हमारी legislature और executive ने जीवन रखा है एक दूसरे की मर्यादाओं को समझते हुए तमाम चुनोतियों के बीच कई बार देश के लिए समिधान के तीनों पिलर्ष ने उचीत रास्ता ढूंडा है और हमें गर्व है कि भारत में इस तरह की एक सम्रुद्ध परंपरा विक्सित हुई है बीते पांच वर्षों में भारत की अलग-अलग संस्ताव ने इस परंपरा को और ससक्त किया है देश में ऐसे करीब पंदरा सो पुराने कानूनों को समाप्त किया गया है जिनकी आज के दौर में प्रासंगिक्ता समाप्त हो रही थी और ऐसा नहीं है कि सिर्फ कानून समाप्त करने में तेजी दिखाई गई है समाज को मजबूती देने वाले नए कानून भी उतनी ही तेजी से बनाए गए है ट्रांसजेंडर पंसंस के अधिकारों से जुड़ा कानून हो तीन तलाग के खिलाब कानून हो या फिर दिव्यांग जनों के अधिकारों का दायरा बढ़ाने वाला कानून सरकार ने पूरी सम्वेदन सिल्टा से काम किया है फ्रेंट्स मुझे कुछी है कि इस कान्फरेंस में जेंडर जस्वर्ड के विशय को भी रखा गया है दुनिया का कोई भी देश, कोई भी सममाज जेंडर जस्वर्ड के विना पूर्ण विकास नहीं कर सकता और न्याही न्याय प्रियता का दावा कर सकता है हमारा सम्विधान राइट टु एक्वेलेटी के तहत ही जेंडर जिस्वर्ड को सुनिश्चित करता है भारत दुनिया के उन बहुत कम देशों में से एक है जिसने स्वतंत्रता के बाद से ही महलाओं को वोड़ देने का अधिकार सुनिश्चित किया आज सत्तर साल बात अब चुनाओं में महलाओं का एक पार्टिसिपेशन अपने सर्वोचस्तर पर है अभी कीशवी सदी का भारत इस पार्टिसिपेशन को दूसरे पहलूं में भी तेजी से आगे बढ़ा रहा है बेटी बिचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे सफल अभ्यावनों के कारण पहली बार भारत के एजुकेशनल इंस्ट्यूशंस में गर्ड चाइल का इंड्रोल्मेंट लड़कों से जादा हो गया है और किसी भी हिंदुस्तानी को इस बात का गर्व होगा इसी तरह सैन्य सेवा में बेटियों की न्यूक्तिया हो फाइटर फ्लाइट्स की चैन प्रक्रिया हो माइन्स में रात में काम करने की स्वतंतरता हो सरकार द्वारा अनेक बढ़लाव किये गए है आज भारत दुनिया के उन कुछ देशों में सामिल है जो देश की केरियर वुमेन को 26 हफ्ते की पेड मेटनेटी लीव देता है साथियों परिवर्तन के इस दौर में भारत नई उचाई भी हासिल कर रहा है नई परिभाशाएं गड़ रहा है और पुरानी अवधानाओं में बढ़लाव भी कर रहा है एक समय था जब कहा जाता था कि तेजी से विकास और परियावरण के रक्षा एक साथ होना संभव नहीं है भारत ने इस अवधारना को भी बढ़ला है आज जहां भारत तेजी से विकास कर रहा है वही हमारा फॉरेस कवर वही तेजी से एक्षपांड हो रहा है पांच-छे साल पहले भारत विश्व की ग्यारवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता था तीन चार दिन पहले जो रिपोर्ट आई है उसके मताबिक अब भारत विश्व की पांच-वी सबसे बड़ी अर्थववस्ता है यानि भारत के भारत ने ये करके दिखाया है कि इन्फरस्ट्रक्चर निर्मान के साथ साथ एन्वार्मेंट को भी सुरक्षित रखा जा सकता है साथ्यों मैं आज इस अवसर पर भारत की न्याय पालिका का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूं जिसने विकास और परियावरण के बीच संतुलन की गंभीरता को समझा है उसमें निरंतर मारदर्शन किया है अनेक पब्लिक इंट्रेस्ट लेटिगेशन पियाएल्स की सुनवाई के दौरान सुप्रिम कौट ने भी परियावरण से जुड़े मामलों को नए सिरे से परिभाशित किया है साथियों आपके सामने नियाय के साथ ही सिक्र नियाय की भी चुनोती हमेशा ही रही है इसका एग हद तक समाधान टेक्नोलोजी के पास है विशेश तोर पर कॉर्ट के प्रोसिजरल मैनेजमेंट को लेकर इंटरनेट आधारी टेक्नोलोजी से भारत के जस्टिस डिलेवरी सिस्टिम को बहुती लाब होगा सरकार का भी प्रयास है कि देश की हर कॉर्ट को इकॉर्ट इंटिग्रेटेड मिशन मोर्ड प्रोजेक्ट से जोड़ा जाए नेशनल जुडिशल डटा ग्रीड की स्थापना से भी कॉर्ट की प्रक्रियाएं आसान बनेगी आटिफिशन इंटिवेग्ट प्रक्रियाओं को और गति देगा भारत में भी नायल गद्वारा इस पर मन्थन किया जा सकता है कि किस शेत्र में किस तर पर उन्हें आटिफिशन इंटिवेग्शन कि साहयता लेनी है इ से इसके अलाबा बदलते हुए समय में डेटा प्रोटेक्शन, साइबर क्राइम जैसे विशे भी अदालतों के लिए नई चुनोती बनकर उभर रहे हैं इन चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए ऐसे अनेक विश्वयों पर इस कॉन्फरेंस में गंबीर मंथन होगा कुछ सकारापग सुझाओ सामने आएंगे मुझे विश्वास है कि इस कॉन्फरेंस से भविश्व के लिए अनेक बहतर समाधान भी निकलेंगे एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुपकामनाओं के साथ इस समीट की सफलता के लिए मेरी शुपेच्छाओं के साथ साथ इस मंथन से जो आमरित निकलेगा वो न सिर्फ भारत को लेकिन नई उचाईयों को प्राप्त करने की मसक्कत कर रहे विश्व को भी अवश्य उप्योगी होगा इसी भावना के साथ मेरी शुपकामनाओं को कहते हुए मेरी वानी को वि अवच्छाओं है झाया है कि इस अच्छेशन झाया है कि अज्वान अवान.